Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams से रिलेटेड TGTPGTKVSNVSCLT से पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। एंड दोस्तों, यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग इन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग पड़े हुए हैं। तो दोस्तों, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी तैयारी को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सॉल्व कराए जा रहे हैं, जिससे आप अपने प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो पहला क्वेश्चन है कि फिटनेस घटक का नाम दें जिसमें अधिकांश बायोमोटर क्षमताएं हों और वह किसी भी न्यूरोमस्कुलर क्षमता की अभिव्यक्ति हो। तो क्या है? मजबूती है कि शक्ति है कि समन्वय है कि चपलता है? तो दोस्तों, इसमें option number D correct answer होगा, चपलता यानी एजिलिटी, जिसमें अधिकांश बायोमोटर क्षमताएं होती हैं और किसी भी न्यूरोमस्कुलर क्षमता की अभिव्यक्ति होती है एजिलिटी यानी चपलता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्डियोवैस्कुलर बीमारी किससे संबंधित है? तो कार्डियोवैस्कुलर बीमारी किससे संबंधित है? इसमें option number D correct answer, हृदय व रक्त धमनियों से कार्डियोवैस्कुलर बीमारी संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय अतिवृद्धि यानी कार्डी कार्डियक हाइपरट्रॉफी में आरोध प्रशिक्षण के परिणाम स्वरूप निम्न में से किस हृदय कोष्ठ में सबसे अधिक परिवर्तन होगा? तो दोस्तों, जब हृदय का आकार बढ़ेगा, उसमें आरोध प्रशिक्षण किया जाएगा, उसके परिणाम स्वरूप सबसे ज्यादा परिवर्तन होगा हमारे बाएं निलय में यानी लेफ्ट वेंट्रिकल में। यहाँ option number B correct answer हो जाएगा, वाम निलय। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्पायरोमीटर किसके मापन के लिए प्रयोग होता है? तो जैसा कि आप सबको पता है, यह फेफड़ों की क्षमता मापने के लिए प्रयोग किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित उपकरणों में से कौन सा कान, नाक और गले के चोटों के निदान और उपचार में प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका option number D correct answer है, ओटोलरिंगोलॉजी सेट। ओटोलरिंगोलॉजी सेट जो कान, नाक और गले के चोटों के निदान और उपचार में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थकान की अवस्था में किसी प्रतिरोध के साथ या प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करने की क्षमता को कहते हैं। जैसा कि दोस्तों सही आंसर आप लोग टिक कर लिए होंगे। क्या कह रहा है कि थकान की अवस्था में किसी प्रतिरोध के साथ कार्य करने की क्षमता को कहते हैं। जैसे कि दोस्तों किसी प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करने की क्षमता को या प्रतिरोध को हटाने की क्षमता को स्ट्रेंथ यानी शक्ति कहते हैं, और शक्ति स्टैटिक एंड डायनेमिक प्रकार की होती है। डायनेमिक स्ट्रेंथ तीन प्रकार की होती है, मैक्सिमम स्ट्रेंथ यानी अधिकतम शक्ति, विस्फोटक शक्ति यानी एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ, और तीसरा होता है स्ट्रेंथ एंड्योरेंस यानी शक्ति सहनशीलता। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है थकान की अवस्था में किसी प्रतिरोध के साथ या प्रतिरोध के विरुद्ध कार्य करने की क्षमता को कहते हैं, तो शक्ति सहनशीलता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हृदय की श्वसन क्षमता संबंधित होती है। हृदय की श्वसन क्षमता किससे संबंधित होती है? ऑप्शन है ताकत से, लचीलेपन से, सामान्य शारीरिक सहन शक्ति से, उपयुक्त सभी से। दोस्तों हृदय की श्वसन क्षमता जहाँ पे कार्डियोवैस्कुलर इंड्योरेंस आ जाए, हृदय की श्वसन क्षमता आ जाए, वहां पे जानिएगा कि लंबे समय की क्रिया की वो बात कर रहा है और लंबे समय की क्रिया में ज्यादातर सहनशीलता होती है। यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा, सामान्य शारीरिक सहन शक्ति से संबंधित होता है हृदय की श्वसन क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर गरमाना करता है, क्या करता है? गरमाना यानी कि वार्मिंग अप जो हम करते हैं वो क्या करता है? हमारे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, शरीर व मांसपेशीय तापमान को बढ़ा देता है, जिससे उसमें लचीलापन आ जाता है, हमारे जोड़े जो होती है खुल जाती हैं, और जो भी हम खेल खेलते हैं या क्रिया करते हैं उसमें चोटें कम लगती हैं और हम आसानी से उस क्रिया को करने में सक्षम हो जाते हैं। यानी कि कोई भी कार्य कुशलतापूर्वक करने के लिए सबसे पहले उसके लिए तैयारी करना पड़ता है। तो यह जो गरमाना होता है यानी कि जो वार्मिंग अप होता है, ये Physical Education में किसी भी खेल या क्रिया को प्रारंभ करने से पहले तैयारी का काम करता है, यानी हमारे शारीरिक अंगों को शारीरिक और मानसिक रूप से अपने शरीर को तैयार करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जल चिकित्सा का अर्थ है। जैसा कि जल चिकित्सा में किस चीज से चिकित्सा होती है? पानी से उपचार किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से जल थेरेपी को और किस नाम से जाना जाता है? जैसा कि आप सबको पता है, जल थेरेपी को हाइड्रोथेरेपी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा घटक शारीरिक दक्षता और स्वास्थ्य यानी वेलनेस को प्रभावित करता है? तो यहाँ पे दोस्तों तालमेल योग्यता, गति, अच्छा आसन, विस्फोटक शक्ति सभी प्रभावित करती है, बट यहाँ पे सबसे ज्यादा प्रभावित करता है विस्फोटक शक्ति यानी एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जितनी जल्दी हो सके उत्तेजना के उप अधिकतम तीव्रता के विरोध से उबर पाने के लिए एक मांसपेशी की क्षमता किस रूप में जानी जाती है? क्या है कि जितनी जल्दी हो सके उत्तेजना के उप अधिकतम तीव्रता के प्रतिरोध से उबर पाने के लिए एक मांसपेशी की क्षमता किसके रूप में जानी जाती है? दोस्तों जहां पे अगेंस्ट यानी प्रतिरोध शब्द आ जाए वहां पे तो निश्चित रूप से स्ट्रेंथ ही होगा, बट यहाँ पे क्या कहा है कि तीव्रता के प्रतिरोध, उप अधिकतम तीव्रता के प्रतिरोध, यहाँ पे तीव्रता आ गया है, स्पीड आ गया है, तेजी आ गया है। तो दोस्तों यहाँ पे जहाँ पे शक्ति और तेजी यानी गति दोनों सम्मिलित होता है और जल्द से जल्द कम से कम समय में वो क्रिया पूरी ताकत से किया जाता है, वहां पे होता है शक्ति और गति दोनों का समन्वय विस्फोटक शक्ति। यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, विस्फोटक शक्ति यानी कि एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, व्यायाम का रक्त प्रवाह संस्थान पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन है स्ट्रोक के आयतन में वृद्धि होता है, यानी कि जो हमारी रक्त प्रक्षेपण क्षमता हृदय में होती है वह क्या होती है, बढ़ जाती है, ये भी सही है। हृदय के आकार में वृद्धि हो जाती है दोस्तों, लगातार हम व्यायाम करते हैं तो हृदय के आकार में वृद्धि हो जाती है।
कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी हो जाती है। दोस्तों कोलेस्ट्रॉल हमारे लिए अच्छा नहीं होता है, यह दो प्रकार का होता है, एचडीएल और एलडीएल। तो कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी हो जाती है। तो यहाँ पे सभी ऑप्शन सही है। व्यायाम का रक्त प्रवाह पर हमारे स्ट्रोक के आयतन में वृद्धि हो जाती है, हृदय के आकार में वृद्धि हो जाती है, कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी हो जाती है। उपयुक्त सभी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे कम करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यायाम के दौरान निम्नलिखित में से कौन सी हृदय श्वसन संबंधी प्रतिक्रिया है? प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। हृदय श्वसन संबंधी प्रतिक्रिया यहाँ पे पूछा है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है। जो हृदय श्वसन संबंधी प्रक्रिया होगा वही आपको आंसर टिक करना है। तो व्यायाम के दौरान जब हम व्यायाम कर रहे हैं तो निम्नलिखित में से कौन सी हृदय संबंधी, हृदय श्वसन संबंधी प्रतिक्रिया है? यहाँ पे ऑप्शन है स्ट्रोक मात्रा का बढ़ना, ये तो है सही है। हृदय गति का बढ़ना, ठीक है, जब हम व्यायाम करते हैं तो हमारा 180 तक हृदय गति चला जाता है, जबकि आराम के समय बहत्तर होता है। एक प्रशिक्षित खिलाड़ी का 40 से 50 होता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। तो हृदय गति का बढ़ना, जब हम व्यायाम करते हैं तो हमारा हृदय गति बहुत तेज बढ़ जाती है। वेंटिलेशन दर का बढ़ना, ये भी बढ़ जाता है। एरोबिक शक्ति का बढ़ना, यहाँ पे ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता यहाँ पे गलत होगा, क्योंकि यहाँ पे लंबे समय की क्रिया नहीं कर रहा है। यहाँ पे व्यायाम के दौरान बस क्या है और हृदय संबंधी संबंध प्रतिक्रिया की बात कहा है, तो यहाँ पे स्ट्रोक मात्रा का बढ़ना, हृदय गति का बढ़ना, वेंटिलेशन दर का बढ़ना, तीन के तीनों आपके हृदय श्वसन संबंधी प्रतिक्रिया है। यहाँ पे A B C correct answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, द्वितीयक आयु के लक्षण कौन से है? द्वितीयक आयु वायु का कहने का मतलब यहाँ पे सेकेंड विंड होता है। सेकेंड विंड क्या होता है दोस्तों, जब आप दौड़ते हैं या कोई क्रिया करते हैं तो अचानक से थक जाते हैं, आपको लगता है कि हम अब कोई क्रिया नहीं कर सकते हैं, एकदम आपको लगता है कि उस क्रिया को छोड़ने का मन करता है, एकदम थकान महसूस हो जाता है, एक सेकेंड के लिए आपको लगता है कि आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो द्वितीयक वायु के लक्षण कौन से है यहाँ पे पूछा है। यहाँ पे ऑप्शन है सिर में दर्द होना, त्वचा पीली होना, छाती और मांसपेशियों में दर्द होना, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, option number D correct answer, उपयुक्त सभी क्रियाएं हो जाएंगी सेकेंड विंड के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आसन शरीर द्वारा किए जाते हैं परंतु दिमाग पर सीधा प्रभाव डालते हैं, क्या आप इससे सहमत हैं? तो यहाँ पे जी हाँ, ये बात सही है, शरीर द्वारा तो किए जाते हैं परंतु दिमाग पर सीधा प्रभाव डालते हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है। और इससे हमारा आसन तथा योग करने से एकाग्रता बढ़ती है, मानसिक विकास भी होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसन किस प्रकार के योग के अंतर्गत आते हैं? हठ योग की राजयोग की कर्मयोग की भक्ति योग। तो दोस्तों आसन जो है हठ योग के अंतर्गत आते हैं। यह हमारे मन में एकाग्रता, स्थायित्व पैदा करते हैं, सही मुद्रा बनाए रखने में सहायता करते हैं और इससे शरीर, मन और को शक्ति मिलती है। और जो आसन है दोस्तों ये हठ योग के अंतर्गत आता है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग आसनों द्वारा निम्नलिखित शारीरिक स्वास्थ्य का कौन सा घटक अच्छा विकसित होता है? तो योगासनों से क्या विकसित होता है दोस्तों? शक्ति, सहनशीलता, गति, लचीलापन क्या विकसित होता है? तो सबसे ज्यादा इसमें विकसित होता है लचीलापन, फ्लेक्सिबिलिटी। तो यानी कि दोस्तों फ्लेक्सिबिलिटी शरीर में तो सभी व्यक्ति के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और शरीर की गतियां कुशल और गरिमा युक्त इससे हो जाती हैं व्यायाम से, योग से। और लचक बढ़ने से खेल में चोट भी कम लगती है। और विभिन्न योगासन जैसे कि चक्रासन, धनुरासन, हलासन, भुजंगासन, शलभासन, ये सभी हमारी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने में मदद करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि भुजंगासन किस बीमारी के लिए लाभदायक है? जैसे कि भुजंगासन दोनों हाथों को बगल में करके पेट के बल लेट के अपने सिर और छाती को ऊपर की ओर उठा करके आसमान की तरफ देखते हैं। दोस्तों ये भुजंगासन किस बीमारी के लिए लाभदायक होता है? ये हमारे गले पर ज्यादा दबाव पड़ता है, इसलिए यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा। ये दमा अस्थमा के लिए विशेष रूप से लाभदायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जैसे कि भुजंगासन दोस्तों दमा के लिए लाभदायक होता है, उसी प्रकार चक्रासन जो होता है वो हार्निया बीमारी के लिए लाभदायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा योगासन योगाभ्यास खास तौर पर मधुमेह यानी डायबिटीज के बीमारी को ठीक करता है? कौन सा? तो इसमें option number D correct answer vajrasana. Vajrasana जो है यह मधुमेह रोग को ठीक करता है, यानी कि वज्रासन और वज्रासन और मंडूकासन ये दोनों मधुमेह यानी डायबिटीज को दूर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा आसन अधोमुख स्थिति यानी प्रोलाइन में किया जाता है? प्रोलाइन आप समझते होंगे, सुपाइनेशन, प्रोलाइन, ये मैंने सारी गतियों में पढ़ा चुकी हूँ किनसियोलॉजी में, उन सब वीडियो को आप देख करके इन सब के बारे में विस्तृत अध्ययन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा है कि कौन सा आसन अधोमुख स्थिति यानी प्रोलाइन में किया जा सकता है। प्रोलाइन में क्या होता है कि हम पेट के बल लेटते हैं, हमारी हथेलियां जमीन की तरफ होती हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सर्वांगासन, शवासन, उदरासन ये सभी सुपाइन पोजीशन में होता है, यानी पीठ के बल लेटने पर किया जाता है। बट यहाँ पे शलभासन option number B correct answer हो जाएगा, जो प्रोलाइन पोजीशन में किया जाता है। दोस्तों शलभासन को प्रोलाइन स्थिति में किया जाता है। इस आसन को करने के लिए पैर बल लेट जाना चाहिए और पैरों को पीछे की ओर फैलाना चाहिए, बाजुओं को पीछे की ओर फैलाएं और कलाइयों को जांघों के नीचे रखें। फिर धीरे धीरे पैरों को जितना ऊपर उठा सकते हैं उठाना चाहिए और छाती और सिर को भी ऊपर पीछे की ओर उठाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा आसन सारे योगासन करने के अंत में किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है शवासन, जो है सभी योगासन करने के अंत में किया जाता है। और दोस्तों शवासन को मौत का आसन या मृत्यु आसन भी कहते हैं। यह आसन शरीर में शिथिलता लाने के लिए किया जाता है और यह आसन सभी आसनों के अंत में किया जाता है और जमीन पर पीठ के बल सीधे लेट जाना चाहिए इसमें और टांगे सीधी रखनी चाहिए, बाजू शरीर से कुछ दूरी सीधी रखनी चाहिए, शरीर के सभी अंगों को ढीला और शिथिल छोड़ देना चाहिए और धीरे धीरे शरीर श्वास लेना चाहिए शरीर से और अपनी आंखें बंद कर लें तथा यह सोचें कि सारा शरीर ढीला हो गया है और अपने शरीर में पूर्ण शिथिलता का अनुभव करना चाहिए। दो या तीन मिनट तक इस स्थिति में रहने से यह आसन मांसपेशियों व रक्त नलिकाओं को आराम प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शवासन के लाभ हैं। इससे क्या लाभ होता है? इसमें option number B correct answer हो जाएगा, यह शिथिलता प्रदान करता है। जैसा कि मैं जो अभी एक्सप्लेन की हूँ उसे ध्यानपूर्वक सुन के जान सकते हैं। यह क्या करता है? शिथिलता प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रकार का आसन करने के बाद कौन सा आसन करना आवश्यक है? तो यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा शवासन। कोई भी आसन करने के बाद आपको शवासन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शवासन कौन से वर्ग में आता है? तो कौन से वर्ग में आता है? यहाँ पे सही ऑप्शन हो जाएगा आराम के लिए किया जाता है, जिससे हमारा ब्लड प्रेशर धीमा हो सके, सामान्य हो सके। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरामदायक आसन है। यहाँ पे भी करेक्ट आंसर हो जाएगा शवासन। दोस्तों शवासन, शशांकासन, मकरासन ये आरामदायक या विश्रामदायक आसन होते हैं। जैसे कि दोस्तों इस आसन यानी शवासन को नियमित रूप से 15 से 20 मिनट तक अगर किया जाए तो दिमाग शांत और उच्च रक्तचाप सामान्य हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यहाँ पे आपको सही मिलान करना है। यहाँ पे ए बी सी डी एक तरफ दिया हुआ है, पद्मासन, सर्वांगासन, मकरासन, भुजंगासन, और दूसरी तरफ दिया है लोटस मुद्रा, मगरमच्छ मुद्रा, शोल्डर स्टैंड मुद्रा, कोबरा मुद्रा। यहाँ पे आपको मिलान करना है। सबसे पहले हम मिलाते हैं पद्मासन। पद्मासन को क्या कहा जाता है दोस्तों? लोटस मुद्रा। तो ए का पद्मासन का लोटस मुद्रा एक ही हो जाएगा। फिर देखेंगे सर्वांगासन। दोस्तों सर्वांगासन कैसे किया जाता है? पीठ के बल लेट करके दोनों हाथों से कमर के नीचे सहारा दे करके पूरे शरीर को ऊपर को और उठाया जाता है। तो यहाँ पे सर्वांगासन का हो जाएगा शोल्डर स्टैंड मुद्रा, बी का थ्री। एंड दोस्तों मकरासन मगरमच्छ की तरह मुद्रा हो जाता है। यहाँ पे सी का मकरासन का दो दूसरा मगरमच्छ मुद्रा हो जाएगा। एंड डी भुजंगासन को कोबरा मुद्रा कहते हैं, ये आप सभी जानते हैं। तो डी का फोर हो जाएगा। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन दिख रहा है दोस्तों? यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा। ये दोस्तों यूपी एलटी ग्रेड 2018 का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रक्तचाप उपचार के लिए सबसे ज्यादा कौन सा आसन कारगर है? जब भी अभी सभी क्वेश्चंस में शवासन में बता चुकी हूँ, ये रक्तचाप और आराम के लिए किया जाता है और शिथिलता प्रदान करने के लिए। यहाँ पे option number C correct answer हो जाएगा शवासन, जिससे रक्तचाप उपचार के लिए सबसे ज्यादा बेहतरीन होता है और नाड़ी संस्थान मजबूत होता है, उच्च रक्तचाप पर नियंत्रण किया जाता है, मानसिक तनाव से छुटकारा भी मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्मरण शक्ति बढ़ाने हेतु तो कौन सा आसन महत्वपूर्ण होता है? तो दोस्तों स्मरण शक्ति बढ़ाने के लिए पद्मासन, option number D correct answer हो जाएगा। पद्मासन हमारा स्मरण शक्ति बढ़ाता है, जिसे करने से स्मरण शक्ति के साथ एकाग्रता और मानसिक विकास भी बढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हड्डी टूटने पर तुरंत क्या उपचार किया जाता है? तो हड्डी टूटने पर तुरंत चोट वाले भाग की हलचल को बंद किया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, जिससे कि जख्मी हिस्से को अधिक क्षति पहुंचा हो उस हलचल को हम आराम दिलाते हैं, हलचल को बंद करते हैं सबसे पहले, उसके बाद दूसरा उपचार करते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे क्लोज चोट कहा जाता है, बंद चोट कहा जाता है? जैसे कि कई बार एक क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, बंद चोट किसे कहते हैं? कॉन्ट्यूजन को कहते हैं दोस्तों। इसमें एकाएक चोट लगता है और त्वचा नीला पड़ जाता है, रक्त बाहर नहीं निकलता है, त्वचा टूटती नहीं है। यहाँ पे कॉन्ट्यूजन बंद चोट क्लोज चोट के अंतर्गत आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जांघ के विकास के लिए सबसे अच्छा व्यायाम है। तो जांघ के विकास के लिए सबसे अच्छा व्यायाम है वजन के साथ आधी बैठक लगाना, यानी option number B correct answer हो जाएगा। वजन लेकर के आप आधा बैठक लगाएंगे, ये सबसे अच्छा जांघ के विकास के लिए व्यायाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट की मांसपेशी के विकास के लिए उपयुक्त व्यायाम है। तो यहाँ भी option number C correct answer हो जाएगा, घुटने मोड़कर सीटअप लगाना, यानी कि बेंट नी सीटअप, यानी घुटने मोड़कर सीटअप लगाना, ये पेट की मांसपेशी के विकास के लिए उपयुक्त व्यायाम है। यानी सीटअप दोस्तों याद कर लीजिए, सीटअप चाहे घुटने स्ट्रेट सीटअप हो या घुटने मोड़कर सीटअप हो, यहाँ पे घुटने मोड़कर दिया है इसलिए यहाँ पे यही ऑप्शन सही होगा। और दूसरा क्वेश्चन ये पूछ देगा स्ट्रेट नी सीटअप, वहां पे वो सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मांसपेशियों के उस प्रकार को बताइए जो शरीर के गति करते समय सिकुड़ती है। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा option number D correct answer, agonist. दोस्तों जैसा कि prime mover, assistant mover, agonist, antagonist, stabiliser, इन सभी प्रकार के मांसपेशियों को कार्य के बारे में मैं डिटेल में बताई हूँ, आप एक बार उस वीडियो को देख लेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे दोस्तों। इसलिए एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी के Playlist में जाकर के इस वीडियो को वॉच कर लीजिए, जिससे आपको एगोनिस्ट, एंटागोनिस्ट, न्यूट्रलाइजर जितने भी मांसपेशियों के कार्य हैं वो आपको याद हो जाएगा। तो यहाँ पे पूछा है मांसपेशी को उस प्रकार को बताइए जो शरीर को गति करते समय सिकुड़ती है, तो एगोनिस्ट। यानी कि दोस्तों जब हम गति करते हैं जिस उस समय जो मुख्य भूमिका अदा करती है उसे एगोनिस्ट कहते हैं, और उसके विपरीत जो अदा करती है उसको एंटागोनिस्ट कहते हैं। ठीक है, जैसे कि दोस्तों हम अपने एल्बो फ्लेक्शन करते हैं, उसमें हमारा जो बाइसेप्स मसल्स होती है मुख्य भूमिका अदा कर रही है। तो यहाँ पे हमारे गति करने में मुख्य भूमिका अदा कर रही है बाइसेप्स मसल, तो यहाँ पे बाइसेप्स मसल एगोनिस्ट का कार्य कर रही है। वही विपरीत में काम कर रही है हमारा ट्राइसेप्स मसल, तो हमारा ट्राइसेप्स मसल जो है वो एंटागोनिस्ट का काम कर रही है, जो एगोनिस्ट के विपरीत दिशा में कार्य करे, उसके प्रतिरोध में कार्य करे, वो एंटागोनिस्ट होता है। यानी जो मुख्य भूमिका अदा करती है गति में वो एगोनिस्ट होती है, उसके प्रतिरोध में, उसके विपरीत दिशा में जो काम करती है वो एंटागोनिस्ट होती है। तो एल्बो फ्लेक्शन में बाइसेप्स एगोनिस्ट का कार्य कर रही है और ट्राइसेप्स एंटागोनिस्ट का कार्य कर रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, शारीरिक दक्षता क्षमता है क्या है? जैसा कि बार बार आप सुने होंगे कि फिजिकल फिटनेस क्या है, तो physical fitness daily routine work without any fatigue, बिना थकान के डेली बेसिस के दैनिक कार्य को हम पूरा करते हैं, उसके बावजूद भी अतिरिक्त कार्य करने की हमारे पास ऊर्जा बची रहे, उसे हम फिजिकल फिटनेस कहते हैं। तो यहाँ पे पूछा है शारीरिक दक्षता क्षमता है यानी फिजिकल फिटनेस क्षमता क्या है, तो यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दैनिक कार्य करने की क्षमता। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। खेल चिकित्सा और ट्रेनिंग से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे ये सभी क्वेश्चंस यहाँ तक पूर्ण होता है। और नेक्स्ट वीडियो में खेल समाजशास्त्र स्पोर्ट्स सोशियोलॉजी से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सब क्वेश्चंस को आपके सामने प्रस्तुत करूंगी। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, इससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे और मैं आपके लिए डेली बेसिस से वीडियो बनाती रहूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे नेक्स्ट टाइम जो भी न्यू वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।